Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTIONS. देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री में तुम्हारे पास कुछ बॉक्सेस के अंदर टर्म्स जो है वो मिसिंग है, उन्हें फाइंड आउट करना है। तो हमारे पास एक फार्मूला है A N is equal to A plus N minus one D, ठीक है। तो देखो उसको देखते कैसे इस्तेमाल करना है इस फॉर्मूले को। देखो बच्चों, यहाँ पर फर्स्ट टर्म ए वो टू है, ठीक है, तो मतलब ए को मैं टू भी कंसिडर कर सकती हूँ, ठीक है। तुम्हारे पास अब देखो ए वन, ए वन को मैं क्या लिख सकती हूँ, A plus one minus one into D. N की जगह मैंने वन रख लिया ना, तो A one is equal to A plus one minus one D. मैं इसको वन प्लस ज़ीरो डी लिख सकती हूँ, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारे पास देखो ए वन जो फर्स्ट टर्म है that is given as two, ठीक है। इसको तुम अपनी इक्वेशन वन ले लो, ठीक है। अब तुम देखो ये कौन सी टर्म है, twenty six, one two three, this is your third term. तो मैं कह सकती हूँ A three is equal to A plus N minus one, मतलब three minus one into D, ये हो जाएगा ए प्लस टू डी। तुम डायरेक्ट भी लिख सकते हो A one is equal to A plus zero D, one से पहले ज़ीरो डी, थ्री से पहले टू डी, ठीक है। This is equal to twenty six. अब मैं क्या कर सकती हूँ बच्चों, मैंने ये ऐसे क्यों लिखा है, मैं अब क्या करूँगी बच्चों, सब्ट्रैक्ट कर लूँगी, सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम टू, ठीक है। हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम टू, ठीक है। तो अब देखो क्या हो जाएगा, A plus two D is equal to twenty six, नीचे हो जाएगा A plus zero D is equal to two, minus का साइन लगाओ तो देखो ये ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, two minus zero is two, D D रहेगा, twenty six minus two is twenty four, यहाँ से डी कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर बाय टू, ये हो जाएगा ट्वेल्व। तो अब डी तुम्हारे पास ट्वेल्व आ गया, ठीक है। चलो अब यहाँ पर रख दो तुम, तुम्हें सेकंड टर्म निकालना है तो चलो अब हम कर लेते हैं। सेकंड टर्म कैसे निकलेगा, A two is equal to A plus two minus one into D. A कितना है, टू है, है ना, फर्स्ट टर्म टू है, और two minus one is one, D कितना है यहाँ पे तुम्हारे पास बारह है, तो ये कितना हो जाएगा टू प्लस ट्वेल्व, है ना, ये हो जाएगा तुम्हारे पास फोर्टीन। तो आपके पास ए टू आ जाएगा फोर्टीन, ठीक है बच्चों, क्लियर है। तो यहाँ पे हम मिसिंग टर्म लिख देते हैं फोर्टीन, ठीक है, क्लियर है। इसी मेथड से करेंगे हम लोग, ठीक। चलो अब आ जाओ सेकंड पार्ट पे। देखो बच्चों सेकंड पार्ट में ये टर्म मिसिंग है, फर्स्ट टर्म मिसिंग है, सेकंड गिवन है, थर्ड मिसिंग है, फोर्थ गिवन है। तो मैं कह सकती हूँ मेरे पास A two second term given है थर्टीन, मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, A plus N minus one, second term है तो two minus one into D, मैं ऐसे लिख सकती हूँ इसको। तो ये कैसे हो जाएगा, A plus two minus one is one into D is equal to तेरह। इसे तुम मान लो अपनी फर्स्ट इक्वेशन, ठीक। फिर देखो तुम्हारे पास फोर्थ टर्म गिवन है, तो मैं कह सकती हूँ A four is equal to A plus three D, है ना। ये कितनी गिवन है तुम्हारे पास, थर्टीन। मैंने डायरेक्ट क्या करा, N minus one four minus one three D कर लिया, पूरा पूरा फॉर्मूले में नहीं रखा, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हो। ये तुम्हारे पास थ्री के इक्वल है, इसको तुम ले लो सेकेंड इक्वेशन। फिर से वही करेंगे हम, क्या करेंगे बच्चों, सब्ट्रैक्ट करेंगे, फ्रॉम सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम टू, ठीक है। फर्स्ट को सेकंड में से सब्ट्रैक्ट करो, क्या होगा, ए में से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, three D minus one D कितना हो जाएगा, टू डी हो जाएगा, थ्री माइनस थर्टीन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस टेन, है ना। तो two D is equal to minus ten हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे डी की वैल्यू आ जाएगी टू, इधर नीचे आ जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस फाइव। देखो डी की वैल्यू आ गई माइनस फाइव, ठीक है। अब क्या करेंगे हम बच्चों, अब मुझे फर्स्ट टर्म निकालना है, तो first term is equal to A plus zero D, ठीक है। ए है तुम्हारे पास, ये तो हमें पता ही नहीं है, है ना, है ना, है ना, ए तो हमें पता ही नहीं है, तो हम ए टू से निकाल सकते हैं। A two will be equal to A plus two minus one is one D, है ना, ठीक है। तो ए टू हो जाएगा ए प्लस वन डी। यहाँ पे तुम्हें ए, ए की वैल्यू निकालनी है, ए टू तुम्हारे पास थर्टीन गिवन है, डी क्या गिवन है, माइनस फाइव, ठीक है। तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, फाइव इधर लेके आओ तो थर्टीन प्लस फाइव इज़ एटीन, ठीक है। अब हम लोग क्या निकाला, हमें थर्ड टर्म निकालना है, तो A three is equal to A plus two D का फॉर्मूला लगाओ, है ना। ए कितना आ गया अट्ठारह प्लस टू डी कितना है माइनस फाइव, तो एटीन माइनस टू फाइव ज़ा टेन, ये हो जाएगा एट। तो तुम्हारे पास ये टर्म आ गया एटीन, ये टर्म आ गया एट, ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ थर्ड पार्ट पे। देखो बच्चों यहाँ पर फिर अगेन वही फॉर्मूला लगा दो, A N is equal to A plus N minus one D, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ए तो गिवन है तुमको फाइव, ठीक है। अब हमको डी नहीं पता है, तो मैं कह सकती हूँ A one is equal to A plus zero D, ये पाँच के इक्वल है, ठीक है। इसे इक्वेशन वन ले लो, ये फोर्थ टर्म है, वन टू थ्री फोर। मैं कह सकती हूँ A four is equal to A plus three D is equal to nine one and half. इसको सेकेंड इक्वेशन ले लो, सब्ट्रैक्ट करो वन को टू में से, है ना, तो क्या होगा, ए में से ए चला जाएगा, थ्री डी में से ज़ीरो डी जाएगा तो कितना बचेगा, टू डी, ये क्या हो जाएगा, nine and half minus five, ठीक है। अब two d is equal to, इसको ऐसे करो तो ये नाइन टू ज़ार eighteen plus one nineteen by two minus five, कुछ नहीं है तो वन लगा दो, एलसीएम ले लो, टू फाइव ज़ार टेन हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा nine by two, hmm sorry this is fourth term, ठीक है, तो ये थ्री डी आएगा, थ्री डी आएगा, ये भी थ्री डी आएगा, ठीक है। थ्री माइनस ज़ीरो is three ना, सही। अब क्या होगा, d is equal to nine by two, ये थ्री नीचे आ जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री, तो ये हो जाएगा d is equal to three by two. D आ गया तुम्हारे पास, ए गिवन है। चलो अब सेकेंड और थर्ड निकालते हैं हम। तो देखो ए टू हो जाएगा ए प्लस वन डी, ये हो जाएगा ए है पाँच, ये one d, one into three by two यही हो जाएगा ना। एलसीएम ले लो, टू टू फाइव ज़ा टेन प्लस थ्री हो जाएगा थर्टीन बाय टू, ठीक है, सही। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, डिवाइड करो तो ये हो जाएगा टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व बचेगा वन बाय टू। तो तुम यहाँ पर सिक्स एंड हाफ भी लिख सकते हो या थर्टीन बाय टू भी लिख सकते हो, ठीक। तो चलो हम सिक्स एंड हाफ लिख देते हैं यहाँ पर, सिक्स वन बाय टू। अब तुम्हें थर्ड टर्म चाहिए, राइट, तो मुझे चाहिए ए थ्री चाहिए। ए थ्री हो जाएगा मेरे पास a one a plus two d, है ना। ए कितना है पाँच, टू और डी है तुम्हारे पास थ्री बाय टू। टू से टू गया, five plus three is equal to eight, ठीक। अब आ जाओ तुम इसके फोर्थ पार्ट पे। देखो बच्चों यहाँ पर फोर्थ पार्ट में तुम्हें फर्स्ट टर्म गिवन है और one two three four five six term given है, ठीक है। तो मैं क्या कर सकती हूँ, देखो बच्चों a is equal to minus four, मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, ए प्लस ज़ीरो डी, इसको तुम इक्वेशन वन ले लो। और मेरे पास ये है seventh term, one two three four five six, six term है, तो मैं इसको ए प्लस फाइव डी लिख दूँ, ये है तुम्हारे पास छः, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करो वन फ्रॉम टू, तो देखो बच्चों क्या हो जाएगा, ए में से ए चला जाएगा, five d minus zero d हो जाएगा पूरा पाँच डी, सिक्स माइनस माइनस फोर, ये हो जाएगा तुम्हारे पास बताओ सिक्स प्लस फोर है ना, ये हो जाएगा टेन, तो five d equal to ten आ जाएगा। तो यहाँ से डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी।
ठीक है बच्चों, अब देखो मुझे निकालना है सेकंड टर्म, तो a two is equal to a plus one d या डी लिख दो। ए कितना है माइनस फोर प्लस कर दो टू हो जाएगा माइनस टू, ठीक, माइनस टू आ गया। ए थ्री निकालते हैं, चलो ए थ्री हो जाएगा ए प्लस टू डी हो जाएगा minus four plus two into d है तुम्हारा दो, तो ये माइनस फोर प्लस फोर हो जाएगा ज़ीरो, यहाँ जाएगा ज़ीरो, ठीक। A four one two three four ये वाला चाहिए, a plus five d minus four plus five into d है तुम्हारा दो, माइनस फोर प्लस टेन हो जाएगा ये तुम्हारे पास छः। ये आ, सही चल रहे हैं हम, सॉरी ये आ जाएगा थ्री डी है ना, थ्री डी, ठीक है। देखो फोर्थ टर्म सिक्स आ रहे हैं ना, सही चले। तो चलो हम हमें सॉरी गलती हो गई ना यहाँ पर, इसको थ्री कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा माइनस फोर प्लस सिक्स, तो ये हो जाएगा टू, यहाँ पे आ जाएगा टू, ठीक है बच्चों, सही है। ए फाइव निकालना है तुम्हें, a five is equal to a plus four d, a है तुम्हारा minus four plus four into two, तो ये हो जाएगा minus four plus four two ज़ा एट, ये हो जाएगा फोर, ठीक है। क्लियर है बच्चों, सही है। अब चलते हैं हम इसके फिफ्थ पार्ट पे। अब देखो बच्चों यहाँ पर ना बस फर्स्ट टर्म नहीं है, सेकंड टर्म गिवन है, है ना, मतलब a two is equal to a plus one d कह सकती हूँ मैं इसको। ये थर्टी एट गिवन है, और क्या गिवन है, one two three four five six, six term given है। A six is equal to a plus five d कह सकते हैं, ये तुम्हारे पास माइनस ट्वेंटी टू है, हम्म? ये वन है, ये टू है, सब्ट्रैक्ट करो वन फ्रॉम टू, क्या हो जाएगा, ए से ए कैंसिल आउट, फाइव डी में से वन डी गया तो बचा four d is equal to minus twenty two में से इसको करो, ये हो जाएगा माइनस का थर्टी एट, तो ये हो जाएगा वन ज़ीरो थ्री थ्री सिक्स, ठीक है। Four d is equal to minus sixty, ठीक है। तो यहाँ पर डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस सिक्सटी अपॉन फोर, टू से कर लो ज़रा सा, तो ये हो जाएगा minus thirty upon two two ज़ा फोर, ये हो जाएगा माइनस फिफ्टीन, ठीक है। डी की वैल्यू आ गई माइनस फिफ्टीन। चलो ए भी तो चाहिए अब तुम्हें, यहाँ से ए की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो देखो ए टू क्या था, ए प्लस वन डी था थर्टी एट, हम्म, तो ए की वैल्यू निकालो, डी है तुम्हारे पास माइनस पंद्रह is equal to thirty eight, तो ए माइनस पंद्रह is equal to thirty eight, ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? थर्टी एट प्लस फिफ्टीन, ये हो जाएगा तुम्हारे पास फिफ्टी थ्री। ए की वैल्यू आ गई आपके पास फिफ्टी थ्री, ठीक है। ए थ्री निकालना है तुम्हें, अब ये वाला निकालना है, ये हो जाएगा ए प्लस टू डी। हम्म, ये हो जाएगा ए है तुम्हारे पास fifty three plus two into minus fifteen, ये हो जाएगा फिफ्टी थ्री माइनस थर्टी, ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ठीक। Now you have to find out A four. A four is equal to, A four is equal to क्या हो जाएगा? A plus three D. A है तुम्हारे पास fifty three plus three into D is minus fifteen, fifty three minus five three are fifteen, three five fifteen, three three four, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास आ जाएगा एट, ठीक। चलो अब निकालो A five. A five is equal to A plus four D. A is fifty three plus four into minus fifteen, ये हो जाएगा fifty three minus four five twenty six, ये हो जाएगा तुम्हारे पास माइनस का सेवन, ठीक है बच्चों, क्लियर है। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर।